प्रधानमंत्री मोधी की सुरक्षा में चूख होने के बाद से SPG काफी चर्चाओं में बनी हुई है हर कोई SPG से जुड़ी अलग-अलग जानकारी के बारे में जानने की कुशिश में लगा हुआ है पहले तो आप ये जान लीजिए SPG देश के सबसे ताकतवर कमांडोज में से एक होते है इतना ही नहीं SPG देश की सबसे स्पेशल फोर्स होती है SPG के पास सिर्फ मौझूदा प्रधानमंत्री की सुरक्षा की जिम्मेदारी नहीं होती बलकि पूर्वर प्रधानमंत्री की सुरक्षा का जिम्मा भी SPG पर ही होता है जाइर सी बात है इतना बड़ा पद और इतनी बड़ी जिम्मेदारी होने के बाद SPG की सैलरी भी ज्यादा ही होगी इस खबर में हम आपको SPG की सैलरी से वाकिफ कराएंगे जिसे जानने के बाद आप भी हैरान हो जाएंगे उससे पहले आपको SPG से जुड़ी कुछ खास जानकवरियां से वाकिफ कराते हैं आपको या बता दें SPG में किसी की भी सीधी भरती नहीं होती वैसे तो दूसरे सैन्नेबल में सीधी भरतियां की जाती है लेकिन SPG के लिए भरती प्रक्रिया बिलकुल अलग है इसमें वरिष्ट अधिकारियों की भरती, भारतिय पुलिस सेवा केंद्रिय ओद्योगिक सुरक्षबल, सीमा सुरक्षबल और केंद्रिय रिजर्व पुलिस बल से की जाती है SPG के जवान हर साल ग्रुप में बदलते रहते हैं कोई भी जवान एक साल से अधिक समय तक सेवा नहीं दे सकता है SPG का कारेकाल पूरा होने पर मूल इकाई में वापस भेज दिया जाता है SPG में अलग-अलग पदों के लिए कई जवान आवेदन करते हैं SPG में आने वाले उमीदवार पहले से ही स्पेशल फोर्स में कारेरत होते हैं चैनित उमीदवारों को वर्ल्ड क्लास ट्रेनिंग से गुजरना पड़ता है ये वही ट्रेनिंग है जो युनाइटेट स्टेट सीक्रेट सर्विस एजिंट्स को दी जाती है इसमें जवानों को फिट, चौकस और टेकनोलोजी में पर्फिक्ट बनाय जाता है खैर इसमें कोई शक नहीं कि देश के प्रधारमंत्री की जिम्मेदारी होने के नाते SPG का एक-एक कमांडर वन मैन आमी होता है इसके बाद इन्हें तीन महीने के लिए निग्रानी पर रखा जाता है जिसमें एक सापताहिक परीक्षा भी शामिल है प्रोबेशन में फेल होने वालों को अगले बैच में एक और मौका दिया जाता है और अगर वो फिर भी इसे क्लियर नहीं कर पाते हैं तो उन्हें मूल यूनिट में वापस कर दिया जाता है SPG सदस्यों को नियमित रूप से एक ड्यूटी से दूसरी ड्यूटी में घुमाये जाता है चलिए अब आपको SPG की सैलरी से वाकिफ कराते हैं हम आपको SPG की जिस सैलरी से वाकिफ कराएंगे वो एक महीने की है तो चलिए जानते हैं अगर यहां मीडिया रिपोर्ट्स की माने तो SPG कमांडो को हर महीने 84,236 से 2,49,457 रुपे बतौर सैलरी दी जाती है SPG कमांडो को हर महीने भत्ता भी दिया जाता है ओपरेशन ड्यूटी में तैनात कमांडो को लगभग 27,800 रुपे नौन ओपरेशनल ड्यूटी वाले जवानों को 21,225 रुपे सालाना ड्रेस भत्ता दिया जाता है कुल मिलाकर अगर कहें तो SPG के कमांडो को हर महीने सैलरी के अलावा और भी कई सुविधाई मिलती है बहराल इस पर आपकी क्या राए है कमेंट करके हमें जरूर बता